हमारे साथ है। मजाकिया अंदाज के लिए जाना जाने जाते हैं। परंपरागत वेशभूषा उनके किरदार का हिस्सा है। स्थानीय भाषा उनकी जिंदगी का सबसे खास पड़ाव है। अमीश देवगन जी मेरे सहयोगी के साथ इस चर्चा में आप देखिए कितनी दिलचस्प बातें यहां पर निकलकर सामने आएंगी।
तो मेरे साथ केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला जी हैं। रूपाला जी, आपका अभिनंदन है News18 पर। जैसे ही आपका नाम लिया तो पब्लिक जो थी उसने तालियों के साथ और सीटियों के साथ आपका स्वागत किया। एक सवाल जो कि इस समय सबके मन में है कि 27 साल हो गए भारतीय जनता पार्टी के शासन को, इस बार Gujarat की जनता आपको क्यों चुनेगी?
कुछ सवाल ही मेरे हिसाब से जवाब हो जाते हैं। देखो, मुझे कोई घड़ी पसंद आ जाती है तो मैं लाइफ लॉन्ग यूज करता हूं और आपको बताता हूं कि मैं ये बात मैं मुझे इस विषय को जिक्र नहीं करना चाहिए, मगर जिनको जिन चीज का टेस्ट माफक आ जाता है वो टेस्ट लाइफ टाइम चलता है।
जी, तो आप कह रहे हैं Gujarat की जनता को बीजेपी का टेस्ट आ गया है,
Gujarat की जनता को भारतीय जनता पार्टी के प्रशासन से जुड़ाव हो गया है। वो अपनी चॉइस से सरकार बनाते हैं, अब तक बना रहे हैं, इस बार भी बनाएंगे।
पर ये जो टेस्ट है कई बार मुंह का जायका बिगड़ भी जाता है, कई बार कोई कंकर आ जाए, पत्थर आ जाए तो जायका बिगड़ भी जाता है, कहीं ये तो नहीं होगा।
वो आ नहीं जाता है, वो लाने की कोशिश होती है और उन कोशिश को Gujarat की जनता बहुत समय से नाकाम कर रही है।
लेकिन पिछला चुनाव हमने देखा जिसमें इतना टाइट चुनाव था, बीजेपी 99 कांग्रेस 70। कांग्रेस ने कहा था कि इस बार थोड़ी कसर रह गई, अगली बारी नरेंद्र मोदी की विदाई इसी Gujarat से करेंगे हम। क्या कहते हैं आप?
ये वो लोग हैं जो 90 से यही नारा लगा रहे हैं और 90 से न तो संभल सके हैं। और मुझे लग रहा है कि आप कांग्रेस शब्द इतना जोर से बोल रहे हैं, उनको ये तो बताना चाहिए कि फॉर्म भरने तक इनके कमरे से लोग निकल रहे हैं, फॉर्म भरने तक उनकी कांग्रेस टूट रही है, वो कांग्रेस के लोग अभी नारा लगाएंगे, क्या होगा?
कह रहे राहुल जी, वो कह रहे हैं जो डरता है वो चले जाता है, जो डर रहा है संघ और बीजेपी से वो चले जाता है।
अरे डरता है वो नहीं चला। मैं आपको नाम के साथ बताना चाहता हूं कि जिसको 10 बार चुनाव में हम नहीं हरा सके, ऐसे मोहन सिंह भाई पार्टी से निकल जाते, उसके लिए डरने की बात कैसे कहेंगे वो? कांग्रेस पार्टी को आत्मचिंतन करना चाहिए कि ऐसे इनके दिग्गज नेता जिनको मैं एक्सेप्ट करता हूं कि हम नहीं हरा सके, वो निकल गए, वो किस, इनको किसका डर था?
पर चिंतन तो कर रहे हैं, मंथन भी कर रहे हैं। भारत जोड़ो यात्रा राहुल गांधी जी ने निकाली हुई है।
नहीं, वो मतलब ये जो यहाँ हमारे लिए जो नारे लगाते हैं नहीं कि भाई हम आ रहे हैं, हम हम आपको विदा कर रहे हैं, वो विदा नहीं कर रहे हैं, वो अपने नेताओं को विदा करने से रोकने के काम में कामयाब हो, इतना काम करे।
जी जी जी। लेकिन क्या आपको लगता है, क्योंकि आपने नरेंद्र भाई के साथ, अमित भाई के साथ, बड़े करीबी के साथ काम किया बीते गत वर्षों में, अब आप केंद्र की राजनीति में हैं, क्या आपको लगता है कि पिछली बारी जो भारतीय जनता पार्टी बहुत कठिनाई के साथ चुनाव जीती, इस बार क्योंकि तीसरी पार्टी भी है, कहीं आपकी भाषा में कहीं जायका ना बिगड़ जाए, कहीं टेस्ट ना बिगड़ जाए?
देखो, पिछले बार के चुनाव में सामाजिक रूप से Gujarat में अनरेस्ट करने का एक बहुत बड़ा अभियान चला और इन सबके हम साक्ष्य बने। अब आप ये भी देख रहे हो कि जो अभियान चला रहे थे वही कह रहे हैं कि भाजपा को वोट दो। इतना बड़ा बदलाव करने की क्षमता भारतीय जनता पार्टी की Gujarat की इकाई ने हासिल कर रही ली है, इसके लिए मैं Gujarat बीजेपी को धन्यवाद देना चाहूंगा। उन्होंने ये कामयाबी अब हासिल कर रही है। और
लेकिन लेकिन कांग्रेस कांग्रेस के कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पृथ्वीराज चौहान यहाँ पे थे, जो कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री भी हैं, इसी मंच पे वो थे और उन्होंने बोला बीजेपी डराकर ईडी से धमकवाकर लोगों को शामिल करवा लेती है अपनी पार्टी में, तो हम क्या करें?
बीजेपी हो या कोई भी दल हो, और जो राजनीति में आता है ना आदमी, वो पहले तो डरता होता तो राजनीति में ही नहीं आता।
जी। जी।
सो डरने वाली बात, और अब जब जब तक आप उसके दल में हैं तब तक निर्भीक हैं, निडर हैं, लीडर हैं, और जैसे ही आपके दल से निकल जाते हैं डरपोक हैं, डराते हैं। ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसे मापदंड करके किसी नेताओं के सामने ऐसी बातें रखना उसको मैं उचित नहीं मानता हूं। और बीजेपी के लिए डरा धमका के लोगों को अपने दल में शामिल करने का जो एलिगेशन लगा रहे हैं, इसलिए मैंने ये उदाहरण दिया था, मैं इसका बार बार जिक्र नहीं करना चाहता हूं, मगर लोकतंत्र में भय के हिसाब से कभी लोकतंत्र में विजय हासिल हो ही नहीं सकती है। इसके लिए आपको लोक चाहना करनी पड़ती है, लोगों के दिल को जीतना पड़ता है, लोगों पे विश्वास अर्जित करना पड़ता है।
लेकिन क्योंकि आपने बोला कि लोगों के दिलों को जीतना पड़ता है, लेकिन बीजेपी का एक लक्ष्य होता है कि बीजेपी चुनाव जीते, जो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का होगा। लेकिन क्या आपको लगता है कि बीते कुछ वर्षों के अंदर भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से प्रदेश स्तर पर कई सरकारें भारतीय जनता पार्टी ने बनाई हैं, कांग्रेस कहती है कि उनकी सरकारें गिरा के बनाई गई है, उससे कहीं ना कहीं लगता है कि जीते कोई भी सरकार आप ही बना लेते हैं?
देखो, जब कोई भी जीते और हम ही सरकार बना लेते हैं, मुझे देश के राज्यों में नहीं जाना है। यहाँ हमारी जीती हुई सरकार टूट गई थी और हमारे ही दल के नेता को मुखिया बनाकर यहाँ Gujarat में ही सरकार बना ली गई थी। वो क्या हम भारतीय जनता पार्टी वालों ने बनाई थी? मगर Gujarat की जन, अरसा हो गया, मगर यहाँ का ही हादसा है ना भैया।
पर उसको अरसा अरसा हो गया।
हम और राज्यों की राजनीति में, सो हमारे घर में हो वो हमारे काम का नहीं है, और कहीं पे कुछ गिरे तो वो हम गिरा रहे हैं, हमारा गिरा रहे थे, वो कौन गिरा रहे थे, किसने गिराया था? और जिसने भी गिराया था, मगर Gujarat की जनता ने इसको संभाल लिया, इसलिए पुनः भारतीय जनता इधर काम पे आई, सरकार में आई।
ए, एक सवाल मैं आपसे पूछता हूं, बार बार टारगेट किया जाता है Gujarat को, Gujarat के मॉडल को, नरेंद्र मोदी को, अमित भाई को। क्या आपको लगता है कि देश में Gujarat मॉडल की चर्चा होती है, लेकिन अब एक दिल्ली से नेता आए हैं, वो कहते हैं मैं दिल्ली मॉडल लेकर आया हूं, इस बार मौका दे दो, एक मौका केजरीवाल को, वो कहते हैं।
एक बात समझ लेनी चाहिए कि वैसे दिल्ली राजधानी होने के कारण उसको राज्य का दर्जा है, वरना ये एक बड़ा कॉरपोरेशन है।
जी,
तो इनको हमारे यहाँ आठ कॉरपोरेशन है, इसमें से किसी एक मेयर के साथ बैठ के चर्चा करनी चाहिए।
आप केजरीवाल जी तो मुख्यमंत्री हैं, सीएम है वो, मुख्यमंत्री ही सीएम
अब यहाँ आ किसी को भी मैं कह सकता हूं, अरे मुझे इसमें कोई आपत्ति नहीं है, मैं स्वागत करता हूं, सम्मान करता हूं, इसीलिए मैं, मगर राज्य होने की वजह, राज्य होने की वजह,
जी। ये सम्मान कमाल का है। आप कह रहे हैं कि आ, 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 उनको हमारे मेयर के साथ चर्चा कर लेनी चाहिए,
हाँ वो एरिया इतना इसका है ना, इसलिए मैं कह रहा हूं। वो हमारे अहमदाबाद के मेयर के पास जितना एरिया है, जितनी आबादी है, जितने स्टूडेंट्स हैं, जितने टीचर्स हैं, अभी यहाँ Gujarat में आके आप बताएंगे कि हम शिक्षण का मॉडल हमें यहाँ चर्चा करना है।
लेकिन वो
मैं आपको आपके माध्यम से दर्शकों को और देशवासियों को बताना चाहता हूं, आजादी के पहले Gujarat के महाराजा श्रीमंत सयाजीराव गायकवाड़ ने यहाँ मफत फर्जियात शिक्षण की घोषणा कर दी थी। उस राज्य के हम नागरिक हैं और जिसकी शिक्षण व्यवस्था में से हिंदुस्तान के हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका निर्माण करने वाले डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर उसी शिक्षा नीति में से निकलकर बाहर आए।
एक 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 एक
अब वो हमको आकर इधर शिक्षा की सलाह देंगे और हमें सुनना है।
लेकिन वो कहते हैं उनके मॉडल से घबरा गई है भारतीय जनता पार्टी, डर गई है।
<laughs> यार घबराने डराने की बात और किसी से किया करो, हमारे जैसे लोगों से क्यों बात करते हो? वो Gujarat वाले डर जाएंगे।
ये Gujarat था सर, जब जब मैं नहीं नहीं मैं मैं Gujarat के बारे में मैं वो बता रहे हैं, मैं इनको जवाब देने के लिए बता रहा हूं।
ना ना, वो आपको डराने की बात नहीं करते, वो कहते हैं उनसे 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 डरते हैं। जी जी
जब ब्रिटिश सल्तनत की हुकूमत चलती थी हिंदुस्तान में, उस समय यहां के देश के किसानों ने उनके सामने आवाज लगाई थी, उसमें से नेता पैदा किया था, उसका नाम सरदार वल्लभ भाई पटेल है।
जी।
अब तब नहीं डरे ये Gujarat वाले किसी मॉडल को लेकर दिखे हमको डराने के लिए निकलेंगे।
लेकिन अब तो वो देखिए, क्योंकि ये कृष्ण की धरती है Gujarat, भगवान वासुदेव कृष्ण की धरती है, वो कहते हैं कि उनका तो जन्म ही जन्माष्टमी के दिन हुआ।
सही बात है, कृष्ण की धरती है, मगर ये उनके संज्ञान में डाल देना चाहता हूं कि भगवान श्री कृष्ण जब तक मथुरा रहे, जब तक यूपी में उनका जो भी लीलाकांड का अवसर है, मैं उसकी धार्मिक और आध्यात्मिक बाबतों पे कमेंट करने का अधिकार नहीं रखता हूं, मगर मैं ये जरूर कहूंगा कि भगवान श्री कृष्ण द्वारिका में जब बसे, उसी के बाद ही द्वारकाधीश का टाइटल मिला है।
जी जी।
वो द्वारिकाधीश बने, इससे पहले राजा का टाइटल नहीं था, राजा का टाइटल Gujarat में आकर उनको मिला है।
तो क्या आप कहना चाह रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल, क्योंकि अब भगवान कृष्ण अब की तुलना या फिर कहें तो वो कहते हैं क्योंकि उनका जन्म कृष्ण जन्माष्टमी पे हुआ, उनकी दादी या नानी उनको कृष्ण कहती थी, तो क्या आपको लगता नहीं है कि अब उनको भी लगता है कि हिंदुत्व पर वोट पड़ता है तो वो उसी लाइन पर चल रहे हैं?
नहीं, उसको जिस लाइन पे चलना है उसको मुबारक, मगर उनको खुद के मंत्रियों के बारे में उसकी सलाह Gujarat वासियों के पहले देनी चाहिए। मैं ब्रह्मा विष्णु महेश इसको भगवान नहीं मानता हूं। वो जो कोई लोग बोल रहे हैं, ये उनके मंत्री बोल रहे हैं, वो नहीं, हटा देने से क्या फायदा होता है?
राजेंद्र पाल गौतम उनके मंत्री पर हट गए, वो तो हटा दिया गया उनको।
वो तो बात निकल गई ना, दिल में थी वो होठों पे आ गई। अब उस पर वो जो बूंद से जाती है ना, वो कहावत है पुरानी, वो फिर ओजो से नहीं सुधरती है।
जी चलिए राहुल गांधी की थोड़ी बात कर लेते हैं। राहुल गांधी पिछले चुनाव तक तो काफी आ रहे थे Gujarat, लेकिन अब सुना है आने वाले हैं Gujarat के अंदर और Gujarat में कांग्रेस के प्रचार की कमान भी संभालेंगे। फिलहाल वो भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं और उनका कहना है कि जो भारतीय जनता पार्टी ने देश भर में नफरत फैलाई है, उस नफरत के खिलाफ मेरी ये यात्रा है और ये Gujarat में भी नतीजा देगी।
देखो, ये तो एक बड़ी दुख की बात है कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ एक राष्ट्रीय दल जिन्होंने 50 साल तक हुकूमत अपने परिवार से चलाई है, वो लोग ऐसे एलिगेशन कर सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने देश में नफरत चलाई है, नफरत फैलाई है।